हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Lubrication System के बारे में। देखिए, लुब्रिकेशन हम इंजन में करते हैं, बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जिनको लुब्रिकेशन की ज़रूरत होती है। तो देखिए, लुब्रिकेशन हम क्या करते हैं, ऑयल डालते हैं, लुब्रिकेटिंग ऑयल डालते हैं। तो वो किस तरह से वर्क करेगा और ये सिस्टम है क्या पूरा, वो देखेंगे। बेसिक से शुरू करेंगे, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से, और आगे की ओर बढ़ेंगे। तो ये शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेते हैं सबसे पहले कि स्केटिंग कर रहे हैं, ठीक है, कपल है जो आइस स्केटिंग कर रहा है। तो ये जो आइस स्केटिंग कर रहे हैं ना, एक्चुअली क्या होता है, इनके जो यहाँ पे स्केट्स हैं उनके नीचे एक ब्लेड लगा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये है आइस स्केट। तो ये जो करता है ना, एक्चुअली क्या करता है, ये स्केट कट डाल देता है आइस के अंदर, और जब आइस के अंदर कट डलता है तो यहाँ पे एक लेयर बन जाती है, पानी की लेयर बन जाती है। तो यहाँ जो स्लाइड कर रहा है ना, ये एक पानी की लेयर है जिसके ऊपर वो इस तरह से स्केटिंग कर रहा है। तो कट डालता जाता है आइस में और इस तरह स्केटिंग। अब देखिए, पानी, पानी को भी हम एज ए लुब्रिकेशन यूज़ करते हैं। तो जैसे हम वाटर पार्क में देखते हैं तो ये सब जगह पे वाटर जो है ना, एक तरह से क्या है, लुब्रिकेशन की तरह यूज़ किया जाता है। नहीं तो इस तरह से जब कोई चीज़ आएगी बिना पानी आप चलाओगे, उसमें लुब्रिकेशन नहीं होगी, तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उसमें आ सकती है, रगड़ के कारण, फ्रिक्शन के कारण गर्म हो सकता है। हम देखते हैं एक शिप के अंदर, शिप के अंदर यहाँ प्रोपेलर शाफ्ट है, तो यहाँ पे भी ये यूज़ हो रहा है। तो कुछ हिस्सा हम यूज़ कर सकते हैं, पानी कहीं कहीं हम यूज़ कर सकते हैं एज ए लुब्रिकेंट। लेकिन प्रॉब्लम है, अब पानी जो है वो कोरोजन कर देता है, कोरोजन जंग लग जाती है। और दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि हैवी लोड ये सहन नहीं कर सकता। मतलब अगर हम कहीं पे लुब्रिकेशन दे देंगे, इसकी हैवी लोड होगा तो ये पानी साइड हो जाएगा, ये वहां पे टिकेगा नहीं। अगर हम एक हैवी शाफ्ट के नीचे देने पर चाहेंगे ना यहाँ पे, तो ये क्या करेगा, नीचे इधर उधर हम सब तरफ दे देते हैं। तो यहाँ पे अब देखते हैं तो ये जब इसको शाफ्ट नीचे आएगी तो यहाँ से पानी खिसक जाएगा, तो ये यहाँ पे टिकता नहीं है। और प्लस, प्लस जंग वाली प्रॉब्लम हो तो है ही है। अब ये देखिए, हम वुड को भी इस तरह से लुब्रिकेशन दे देते हैं। इवन हम ना कैरम बोर्ड खेलते हैं, तो कैरम बोर्ड जब खेलते हैं ना तो हम वहाँ पे पाउडर गिरा लेते हैं। तो वो किस लिए, ताकि हम लुब्रिकेशन कर सकें, ताकि जल्दी फास्ट भागते हैं ना तो पाउडर काफ़ी छिड़क लेते हैं। तो ये भी यही काम कर रहा है कि यहाँ ईजी चल सके इसलिए लुब्रिकेशन का यूज़ कर रहा है। इवन यहाँ पे देखो, शिप जो है वो मूव कर रही है तो नीचे इसके पानी जो है इसको लुब्रिकेशन का काम करके दे रहा है। तो ये है। अब हम देखेंगे कि लुब्रिकेशन का महत्व क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। कि हम एक मेटल का पीस लेते हैं और मेटल का पीस है और यहाँ पे भी मेटल है, जो यहाँ पे इंक्लाइन प्लेन है वो भी मेटल है। अब मैं इसको क्या करता हूँ कि पुश करता हूँ, तो पुश करते हैं, दो सरफेस आपस में जब रगड़ खाते हैं तो रगड़ने के कारण ये प्रॉब्लम आती है, फ्रिक्शन। अब हम ऑयल डाल दें अगर, तो यही जो ऑयल है अब एक क्या करेगा, एक थिन फिल्म बना लेगा इन दोनों को। अब स्पीड देखो, पहले स्पीड आ नहीं रही थी, धक्का करना पड़ रहा था, अब अपने आप यहाँ पे एक फिल्म बन जाती है, एक लेयर होती है ऑयल की जिसके ऊपर दूसरा सरफेस चलता है। तो ये जो ऑयल है वो एक फिल्म बना के दे रहा है जिसके ऊपर चलते हो आप, ठीक है। इवन ना हम जैसे बाथरूम है तो वो पानी गिरा हो तो वहाँ ज़्यादा फिसलन के चांस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि वही हम एक थिन लेयर बन जाती है पानी की जिसके ऊपर हम फिसल जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम आती है ना वहीं पे। तो अब लुब्रिकेशन हर जगह पे हम देखें, जहाँ भी मूविंग पार्ट आपको दिखता है वहाँ पे हम लुब्रिकेशन करते हैं। तो ये लुब्रिकेशन कर रहे हैं, देखिए जहाँ जहाँ हमें ज़रूरत है पार्ट्स के लिए। अब लुब्रिकेशन एक, एक और फ़ायदा क्या है, ये बिल्कुल बारीक जगह पे भी आ जा सकता है। और इवन हम ये चिपचिपाए एक जगह पे चिपक जाता है और हैवी प्रेशर पे भी टिका रहता है, भाग नहीं जाता इधर उधर। अब हम देखते हैं कि अगर कहीं पे लुब्रिकेशन ना यूज़ करें तो क्या हो जाएगा। हम क्या करेंगे, इस शाफ्ट को ना सब तरफ से साफ कर देंगे, यहाँ से भी साफ कर दिए, यहाँ से साफ कर दिया और लुब्रिकेशन ऑयल जितना था बिल्कुल क्लियर कर दिया। अब अगर इसको चलाएंगे और यहाँ पे टेम्परेचर नोट करेंगे तो ये शाफ्ट जब घूमने में घूमेगी तो थोड़ी देर में ही देखो धुआं निकलना शुरू हो गया और टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे ये बंद ही पड़ जाएगी, ये शाफ्ट बंद पड़ जाएगी। तो शाफ्ट क्या है, फ्रिक्शन के कारण ख़राब हो रही है और ये ख़राब होगी। और यहाँ देखो इन दोनों का हाल देखो, ऊपर और नीचे दोनों का हाल देखो। अब हमने क्या करना है, Lubrication System समझने हैं अलग अलग जो बुक्स में आप पढ़ते हो। तो सिस्टम कौन कौन से, एक तो है स्प्लैश, स्प्लैश छींटे, ये छींटे मार रहा है इस तरह से नीचे से उठाएगा और छींटे मारेगा। दूसरा क्या है, दूसरा है हमारे हमारे पास ग्रेविटी के कारण हम इसमें डालेंगे लुब्रिकेटिंग ऑयल, यहाँ जार में होगा, वो धीरे धीरे ग्रेविटी के कारण यहाँ पे मिलता जाएगा इसको, ठीक है। जैसे जैसे नीचे ग्रेविटी खींचती जाएगी वैसे वैसे वो जाता रहेगा। और तीसरा क्या है, हम प्रेशर के साथ हम जब पंप अप करें, जितना हमें चाहिए जैसी स्पीड होगी वैसे हम इसको पंप अप कर देंगे और ज़्यादा ऑयल उसको दे देंगे। तो तीन अलग अलग तरीके हैं। अब ये तीनों तरीके जो आइडियाज़ है ना वो हम क्या करेंगे, एक पूरे इंजन में वो यूज़ करते हैं। ये हमारे पास देखिए इंजन, इसमें सिलेंडर देखो one two three four five six, तो सिक्स सिलेंडर इंजन है। तो ये अलग अलग पार्ट्स है जहाँ पे हमें लुब्रिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो ये पूरा इंजन देखो किस तरह से है। अब इसके मेन हार्ट क्या है इसका, इसका दिल क्या है Lubrication System का, पंप। और ये पंप जो है वो कुछ इस तरह का है, यहाँ जाली लगी होती है, ये, ये देखिए गियर है, ये गियर पंप है। यहाँ पे जब ये घूमता है तो यहाँ पे सक्शन क्रिएट करता है, सक्शन मतलब खींचता है, ठीक है। इस तरह से जैसे आप कोक पीते हो तो सक्शन करते हो तो ये ऑयल जो है सक करेगा उसको, ऑयल को, ठीक है। ये जो पंप है वो ऑयल को सक करेगा। तो ये जब लेगा यहाँ से तो एक स्मूथ फ्लो बना के देगा कि लगातार हम जो पूरे इंजन को देता रहे लगातार, तो ये गियर, तो गियर पंप जो है वो यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे सबसे मेन पार्ट ये है, ये जो बेयरिंग है इसका, इसका मेन फंक्शन क्या है, क्रैंक शाफ्ट को पकड़ना। अब क्रैंक शाफ्ट घूम रही है और इस बेयरिंग के पास, पास घूम रही है। अब हम इसको देना चाहते हैं तो हम लुब्रिकेशन देना चाहते हैं तो यहाँ पाइप से जाएगा और यहाँ से देखो ये अंदर जा रहा है। हम कहाँ बेयरिंग के अंदर डाल रहे हैं, बेयरिंग के अंदर डाल रहे हैं। तो अलग-अलग सिस्टम। अब देखिए कैम, अब कैम को भी ऑयल चाहिए क्योंकि कैम लगातार घूमने हैं, ठीक है। यहाँ से भी ऑयल देखिए, बेयरिंग के बाद ऑयल जो है बेयरिंग, बेयरिंग के बाद कैम के पास जा रहा है। तो कैम शाफ्ट होती है उसको चाहिए, टाइमिंग गियर है, टाइमिंग गियर को चाहिए, यहाँ पे वॉल्व्स हैं, वॉल्व्स को चाहिए। तो उसके लिए भी हम क्या है, प्रेशर से ये पंप से जो है वॉल्व्स तक पहुंचा देते हैं। और यहाँ पे देखिए कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड को स्पेशली एक क्या करता है, प्रेशर यहाँ से डाला जाता है और एग्जैक्टली यहाँ पे स्ट्राइक करा जाता है। जब यहाँ से स्ट्राइक कराया जाता है तो ये ऑयल जो है वो एग्जैक्टली उस पॉइंट पे स्ट्राइक करेगा और वो ऑयल अंदर जाना शुरू कर देगा। अब जब यहाँ से अंदर जाएगा, ये देखिए ऑयल अंदर जा रहा है, ये है हमारी कनेक्टिंग रॉड, इस कनेक्टिंग रॉड के अंदर चला गया। तो इंजन देखिए कहाँ कहाँ हम यूज़ कर रहे हैं इंजन, और इसकी वर्किंग अलग-अलग जगह पे होती है, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, हम इसकी फिल्मिंग करेंगे, हम इसकी फिल्मिंग करेंगे और इसको कैमरा से रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे। तो ये जब यहाँ से दिखाता है कि नीचे देखिएगा हमारे पास जितना ऑयल जा रहा है उसको ये फिल्म बन, फिल्मिंग कर रहा है और इसको दिखा रहे हैं, ठीक है, और फिल्मिंग करके दिखा रहे हैं। जितना ज़्यादा कम स्पीड है उतना कम ऑयल मिलेगा, जितनी ज़्यादा स्पीड है स्पीड बढ़ती जाएगी, हम ऑयल बढ़ाते जाएंगे। देखो हम जैसे जैसे स्पीड बढ़ा रहे हैं तो ये ऑयल यहाँ से स्ट्राइक कर रहा था ना, यही छींटे पड़ेंगे इसके, ये जो धार निकल रही है ना इसके छींटों से यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे क्या है, ये हमारे पास पिस्टन है और ये सिलेंडर है, और सिलेंडर में यहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाती है, तो यहाँ पे भी ये ऑयल स्प्लैश करके छींटे मारेगा, ऑयल के छींटे पड़ रहे हैं। इन्हीं छींटों के कारण ऑयल जो है यहाँ से आगे पिस्टन के अंदर भी जाता है, और पिस्टन रिंग यहाँ पे होता है जहाँ से एक्स्ट्रा ऑयल, यहाँ से देखिए ये होल्स किए होते हैं, यहाँ पे पिस्टन रिंग के साथ हैं, यहाँ पे होल्स किए होते हैं कि नीचे से होल खाली होता है पिस्टन, और पिस्टन नीचे से जब ऑयल जाएगा तो यहाँ से एक्स्ट्रा ऑयल जो है यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से ऑयल निकल जाएगा, और ये ऑयल जो है यहाँ देखिए यहाँ पे पिन होती है उसको मिल जाता है। तो ये पूरा थ्रू आउट इंजन के अंदर हम ऑयल को फैला देते हैं। तो ऑयल के बिना तो कुछ भी नहीं है, अगर आप चलाओगे ना तो फंक्शनिंग ख़राब है, थोड़ी देर में ही उसका जैसे हमने देखा कि हीट अप कर जाएगा। तो एक एक पार्ट तक हमारा पहुंचाना मकसद होता है, ठीक है। और ये जो ऑयल है ये साफ भी होना चाहिए, ये नहीं है कि आप गंदगी आ गई, मिट्टी आ गई, वही वाला ऑयल यूज़ करें। इसलिए ये स्ट्रेनर यूज़ किया। स्ट्रेनर क्या है, छन्नी है, कुछ नहीं है। छन्नी क्या करेगी, ऑयल को हर बार साफ करती जाएगी, क्योंकि इधर उधर से अगर कार्बन लेके आ रहा है, कहीं से कोई मिट्टी लेके आ रहा है तो प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए ये छन्नी का यूज़ करते हैं। तो पूरा थ्रू आउट इसको हम क्या कर देते हैं, लुब्रिकेशन कर देते हैं। तो ये लुब्रिकेशन इस तरह से होती है। हर पार्ट पे किस तरह से पहुंचता है, कौन सा पार्ट किस तरह से लुब्रिकेट होता है, यहाँ से हम वीडियो से बहुत ही अच्छा तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है, ये वीडियो बहुत अच्छी है। आई होप इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। मैं एक बार आपको बता दूं कि ये वीडियोस मुझे नेट से ही मिली हैं, यूट्यूब से मिली हैं, तो मैं सिर्फ इनको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ठीक है, सारा जो काम है इन्होंने किया, मेहनत। मैं चाहता हूँ ऐसी मेहनत हमारे देश में भी अगर होनी शुरू हो जाए तो कितना मज़ा आए कि हमें वो वीडियोस मिले एग्जैक्ट जो हमें चाहिए। ठीक है, फिल्मिंग करें, कोई अलग से डिपार्टमेंट तैयार करेंगे, मज़ा आ जाए। ठीक है, मैं सिर्फ इसकी हिंदी कर रहा हूँ, मेरा कोई इसमें क्रेडिट नहीं है। अगर मैं कहूँ कि मैं सिर्फ आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा। ठीक है, thank you, thank you so much. I hope कि आपको ये चीज़ समझ आई होगी। बाय।